नमस्कार, मैं Maina, सहायक आचार्य Sanskrit, श्री कल्याण राजकीय कन्या महाविद्यालय सीकर से। आज हम Tark Sangrah का संक्षिप्त परिचय के बारे में चर्चा करेंगे। अनमभट्ट कृत Tark Sangrah ग्रंथ वैशेषिक दर्शन का ग्रंथ है। वैशेषिक दर्शन मुख्यतः पदार्थ शास्त्र है। वैशेषिक दर्शन का प्रणेता कणाद को माना जाता है। वैशेषिक दर्शन की तत्व मीमांसा इस प्रकार है। वैशेषिक सूत्रों में यतो अभ्युदय निश्रेयस सिद्धि स धर्म, अर्थात जिस कारण से मनुष्य की अभ्युदय अर्थात लौकिक अलौकिक पदार्थों का तत्व ज्ञान और मोक्ष की प्राप्ति होती है, वही धर्म है। ब्रह्मांड के समस्त जड़ चेतन पिंडों में केवल आत्मा ही चेतन है, शेष सभी अचेतन है। इस रहस्य को जानने के लिए समस्त पदार्थों की तत्व मीमांसा या तत्व ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक है। वैशेषिक दर्शन में छह भाव पदार्थ द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय और एक अभाव को माना है। इस प्रकार कुल सात पदार्थ वैशेषिक दर्शन मानता है। इनके तत्व ज्ञान हो जाने से मोक्ष की सिद्धि हो जाती है। इस प्रकार वैशेषिक दर्शन की तत्व मीमांसा है। Tark Sangrah में जो सात पदार्थ माने गए हैं उनका संक्षिप्त परिचय इस प्रकार है। पहला जो पदार्थ है वो है द्रव्य। द्रव्य वह पदार्थ होता है जिसमें गुण आदि आश्रय पाने को दौड़ते हैं। द्रव्यों की कुल संख्या नौ है। नौ जो द्रव्य हैं वह है पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, काल, दिक्, आत्मा और मन। इन नौ द्रव्यों में प्रथम जो चार हैं पृथ्वी, जल, तेज और वायु, इनके नित्य अनित्य भेद से दो प्रकार के होते हैं। शेष जो पांच द्रव्य हैं वो सदैव नित्य होने के कारण भेद रहित हैं। द्वितीय जो पदार्थ है गुण।
वैशेषिक दर्शन चौबीस गुणों को मानता है। चौबीस गुणों में सोलहवां जो गुण है वो बुद्धि है। इसका सर्वाधिक महत्व है। बुद्धि के दो धर्म हैं, स्मृति और अनुभव। ये बुद्धि के दो भेद बताए गए हैं। इन दोनों में जो अनुभव है उसके भी दो भेद हैं, एक यथार्थ अनुभव और दूसरा अयथार्थ अनुभव। यथार्थ अनुभव ही प्रमा होती है और प्रमा का जो लक्षण है तद्धिति तत्प्रकारों को अनुभव है, अर्थात जो जैसा है वैसा ही प्रतीत होना प्रमा कहलाता है। यही सत्य यथार्थ आदि शब्दों से कहा गया है। वेदांत में तत्वमसि महावाक्य में भी तत्पद से ब्रह्म का अर्थ ग्रहण किया गया है और वही तत् का अर्थ यहाँ प्रेमा से अभिप्रेत है। तीसरा जो पदार्थ है वह है कर्म। जो पदार्थ संयोग नामक गुण से भिन्न है तथा संयोग का असमवायी कारण होता है वह कर्म कहा जाता है। कर्म के पांच भेद होते हैं, एक उत्क्षेपण, दूसरा अपक्षेपण, तीसरा आकुंचन, चौथा प्रसारण और पांचवा गमन। गमन अर्थात चलन क्रिया की प्रधानता के कारण ही अनम भट्ट ने चलनात्मक कर्म इस प्रकार की कर्म की परिभाषा की है। चौथा जो पदार्थ है वो है सामान्य। सामान्य वह पदार्थ होता है जो नित्य है, एक है और अनेकों में समवाय संबंध से विद्यमान रहता है, वह सामान्य होता है। इसे जाति भी कहा जाता है। इसके दो भेद हैं, एक पर सामान्य और दूसरा अपर सामान्य। पांचवा जो पदार्थ है वह है विशेष। विशेष वह पदार्थ है जिसके कारण एक स्व दूसरे स्व से भिन्न होता है, उसे विशेष पदार्थ कहा जाता है। एक ही द्रव्य के अनंत परमाणु एक दूसरे से इसी विशेष के कारण भिन्न भिन्न होते हैं, अतः यह भेदक पदार्थ ही विशेष है। परमाणु की संख्या असंख्य होने के कारण विशेष भी असंख्य होते हैं, अनेक होते हैं। एक पदार्थ जब दूसरे पदार्थ से भिन्न होता है तो उनका भेदक उन पदार्थों का असाधारण धर्म प्रमुख होता है। विशेष एक ही द्रव्य के परमाणु का पारस्परिक भेदक होता है। छठा जो पदार्थ है वह है समवाय। द्रव्य और गुणों में, द्रव्य और क्रिया में विद्यमान परस्पर नित्य संबंध समवाय पदार्थ होता है। वस्तुतः ये समवाय संबंध रूपात्मक है, जो नित्य संबंध होता है। जैसे दो कपालों में विद्यमान संयोग संबंध समवाय संबंध है, जिसके बिना घट उत्पन्न नहीं होता। यह समवाय घट विनाश तक उन कपालों में समवेत रहता है, इसलिए नित्य संबंध है। इसी प्रकार कपड़े में विद्यमान जो तंतु है उनमें भी समवाय संबंध होता है। ये सभी छह भाव पदार्थ हैं। सातवां जो पदार्थ है वो है अभाव। जब किसी कार्य या द्रव्य आदि की किसी वस्तु में अविद्यमानता होती है तो वह अविद्यमानता यहाँ अभाव नामक पृथक पदार्थ माना गया है। इस प्रकार Tark Sangrah में इन्हीं सात पदार्थों की विवेचना की गई है और इनके सम्यक तत्व ज्ञान से ही निःश्रेयस और मोक्ष की प्राप्ति होती है। धन्यवाद।